आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमसे पूछा गया है सिद्ध कीजिए कि गतिज ऊर्जा K.E. बराबर एक बटा दो एम वी स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर देखो सिद्ध करना हमें काइनेटिक एनर्जी बराबर एक बटा दो एम वी स्क्वायर होता है। तो देख ली, मान लिया कि हमारे पास एक बॉडी है, तो मान लिया कि हमारे पास एक वस्तु है एम द्रव्यमान की है, वो वी वेग से गतिमान है। अब मुझे क्या करना है कि इसको रोकना है, तो मुझे एक कार्य करना पड़ेगा। तो इसकी गतिज ऊर्जा के बराबर अगर मैं कार्य कर देता हूँ तो ये रुक जाती है। तो कार्य मैंने क्या किया कि एफ बल लगाया कितनी दूरी तक, मान लिया कि इसको रोकने के लिए वी वेग था इसके पास, मतलब गतिज ऊर्जा है, तो ये यहाँ से मैंने एफ बल लगाना प्रारंभ किया और ये यहाँ पर आकर रुक गई, तो एस दूरी पर आकर रुक गई। तो यहाँ पर मैंने कार्य कितना किया, कार्य बराबर एफ डॉट एस किया, डब्लू बराबर एफ डॉट एस। तो इतना कार्य मुझे करना पड़ा और वो कार्य कहाँ पर चला गया, इसकी गतिज ऊर्जा में। तो गतिज ऊर्जा के बराबर कार्य हुआ, तो गतिज ऊर्जा के। तो क्या यहाँ पर अगर मैं कार्य निकाल लेता हूँ तो वो गतिज ऊर्जा के बराबर हो जाएगा। तो गतिज ऊर्जा यहाँ पर कितनी आ जाएगी, देखो यहाँ पर कार्य हमारा अगर बल की बात करते हैं तो F बराबर हमारा क्या होता है, W बराबर F की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, M द्रव्यमान का हमारा यहाँ पर क्या है, कण है या पिंड है, M इंटू ए। यहाँ पर A क्या है, त्वरण है, और S यहाँ पर उसके द्वारा तय की गई दूरी है, तो ये S दूरी होगी। तो एम ए एस यहाँ पर हमारा समीकरण हो गया कार्य का। अब देखो यहाँ पर अगर मैं त्वरण और S का मान निकाल लेता हूँ और यहाँ पर रख देता हूँ तो वो क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर कार्य के बराबर आ जाएगा। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ न्यूटन की समीकरण के अनुसार, न्यूटन की गति की समीकरण लिखता हूँ मैं, गति की समीकरण। तो क्या कहते हैं कि न्यूटन की समीकरण हमारे पास, देखो प्रारंभ में हमारा वेग था वो v था और अंतिम हमारा वेग हो गया यहाँ पर पहुँचने के बाद, मान लिया कि यहाँ पर रुक गई तो उस समय हमारा जो वेग हो गया v बराबर शून्य हो गया, तो अंतिम वेग हमारा शून्य हो गया, प्रारंभिक वेग हमारा v है। ठीक है, तो ये देखो प्रारंभिक वेग को मैं क्या करता हूँ, हम साधारणतः उसको u लेते हैं तो u ही लिख देता हूँ मैं इसको u। अब देखो यहाँ पर हमारे पास क्या हुआ कि एक बटा दो, या फिर इसको v ही रहने देते हैं। ठीक है, अब अंतिम वेग यहाँ पर मैं क्या कर देता हूँ, अंतिम वेग को v t, किसी समय t पर ये रुक गया तो v t कर देता हूँ, v t बराबर हमारा शून्य हो गया, और इसको मैं लिख देता हूँ अंतिम वेग, अंतिम वेग। तो देखो हमारे पास जो समीकरण है वो क्या कहते हैं कि v स्क्वायर बराबर यू स्क्वायर प्लस का टू ए एस। अब देखो यहाँ पर हुआ क्या कि प्रारंभ में हमारा जो वेग था वो तो था v, ठीक है, यहाँ पर लिख दिया प्रारंभिक वेग यहाँ पर v था तो v स्क्वायर, अंतिम वेग यहाँ पर शून्य हो गया तो ये तो शून्य लिख दिया मैंने। और देखो विपरीत दिशा में हम बल लगा रहे हैं, मतलब कि माइनस का त्वरण लगा रहे हैं हम यहाँ पर, तो एक तरह से मंदक लगा रहे हैं तो यहाँ पर मुझे माइनस करना पड़ेगा और ये हो जाएगा टू ए एस के बराबर। तो यहाँ से हमारे पास ए एस का मान कितना आया, वी स्क्वायर बटा टू देखो ये क्या किया, वी स्क्वायर यहाँ पर इस तरफ ले गया मैं और यहाँ पर टू इसके नीचे चला जाएगा, तो ये एक तरह से ए एस बराबर वी स्क्वायर बटा टू हो गया। अब ये मान मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ कार्य बराबर, तो ए एस का मान मैंने यहाँ पर रख दिया, तो एम यहाँ पर पहले से है, ए एस का मान मैं वी स्क्वायर बटा टू रख सकता हूँ, और ये एक तरह से क्या हो गया एक बटा दो एम वी स्क्वायर। तो गतिज ऊर्जा बराबर जो कि हमें ज्ञात करनी थी वो कितनी होगी हमारी एक बटा दो एम वी स्क्वायर, और ये हमारा सिद्ध भी हो गया यहाँ से, गतिज ऊर्जा बराबर एक बटा दो एम वी स्क्वायर, तो ये हमारा यहाँ पर सिद्ध हो गया। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।